कई सितारे सेलेब्रिटीज भी सुबह से ही लगातार सेलेब्रिशन स्पोर्ट सेंटर पे पहुंच रहें सोहा अली खान की अपसे थोड़ी देर पहले के आप तस्मीरे देख रहे हैं उनके ठीक पीछे नेहा धूपिया यानि नया दोर ऐसा दोर जो श्री देवी के बाद आया श्री देवी को देखकर बहुत कुछ सीखा रेखा प्रेम चोपडा, जोन इब्राहम, विद्या बालन ये तमाम सितारे जिनोने अपनी भाव भी नी श्रिद्धान्जली श्री देवी को दी हैपसे थोड़ी देर पहले राजकुमार राव भी वहाँ पहुंचे हैं नई पीडी के कलाकार है और उन्होंने भी श्री देवी को इतना बड़ा कद और ये मनीश मलोत्रा को आप देख पा रहे हैं मनीश मलोत्रा की एक खास साड़ी श्री देवी ने उस आखरी फंक्षन में पहनी थी उनके परिवार की शादी का फंक्षन जो दुबई में हुआ था तब शायद मनीश मलोत्रा ने सोचा भी नहीं होगा कि आखरी बार इस तरह से अपनी किसी क्रियेशन को वो श्री देवी को पहना रहे होंगे बाकाइदा एक फोटोग्राफ भी डाली गई थी एक फोटोग्राफ तक इसको लेकर के इंस्टाग्राम पर डाली गई थी लेकिन वो श्री देवी की आखरी तस्वीरों में से साबित हुई हम सीधर रूख करेंगे अभिसार आपके साथ विभा कॉल भड़ भी मौजूद है वो श्री देवी के परिवार वालों से मिलकर आई है बहुत गम का माहौल होगा क्या जानकारी आप हमें दे पाएंगे बिलकुल निया मैं सीधे बात विभा से करना चाओंगा विभा आप दोनों बेटियों से मिलके आई हैं क्या कहा है उन्होंने जब मैं अंदर गई तो माहौल एकदम शान्त था एक एक बीच में उनका पार्थिव शरीर था इतना शान्त इतनी सुन्दर लग रही थी और सब कि आसपास उनके उपर सफेद फूल डाल रहे थे मोगरे डाल रहे थे बहुत शान्त उनके चहरे पर वो शांती और वो इतनी खूबसूरत लग रही थी साइड में बोनी कपूर खड़े थे उनके पीछे उनके लिए उनकी बेटियां खुशी और जान्वी आपकी उन दोनों से भी कर रही थी कि अपने पापा जो विल्कुल तो उन्हों ने जब हाँ पर बट एक चीज़ बहुत इंट्रेस्टिंग थी कि रेखा ने दोनु बेटियों को गले से लगा के टाइट गले से लगा के उनको प्यार किया सांतवनादी विद्या बालन उनकी बॉड़ी देखकर राइड में गई रोई बोनी जी के पास आई फिर से रोई तो एक माहौल बड़ा अपने था और मेरे खाल से विद्याबालन के आखरी फिल्म तुम्हारी सूलू में उस जादू को रिक्रेट करने के कोशिश भी गई थी हवा हवाई के और देखिए हर एक आक्ट्रिस का कह अगर उनकी फिल्मों ने उनकी अभिने उनकी किरदार ने किस तरह से आप प्रभाव डाला पचास साल का करिया कोई आसान बात नहीं है मतलब आप चार साल की उम्र से ही आपने शुरू कर दिया यह सब बट इतना प्यार आप इतने टाइम में बटोर ने आज साल अगर आज देखके आई हूँ वो जितनी खूबसूरत थी मैं वही खूबसूरत श्री देवी को आज अपनी आखों में समेट के लेके जाए फिर फिर जानना चाहूंगा खुशी और जानवी उनकी दोनों बेटियां जानवी की तो फिल्म रिलीस होने वाली है कुछ महीनों में उनकी लिए बहुत मुश्किल रहा होगा उन्हें ना सिर्फ मीडिया से दूर रखा गया बलकि जो लोग मिलने आ रहे थे उनसे भी कुछ दिनों तक दूर रखा गया था खासकर जो इतनी बड़ी तराजदी उनकी उपर आई है मतलब वो अपने आपको बड़ा स्ट्रॉंग करके रखा हुआ था उन्होंने हाला कि एक मा को खोने का जो दर्द है वो तो डेफिनिटली होता है और वो दिखता भी है विवा मुझे बताईए कि उनके पार्थिव शरीर को किस तरह से सजाया गया अगर एक बार आप मेरी एक तरह से प्रवेश कर रहे हैं आप आप बता रही थी पताईए उनका पूरा एक इंकलोजर बनाया था वहां से लोग उनके दर्शन कर रहे थे वहां पे फूल रखे हुए थे लाल गुलाब रखे हुए थे और मोगरे रखे हुए थे जो भी उन्हें चड़ाना चाहे अ बहुत ही खूबसूरत लगी थी मतलब मैं जो वाइरल पिक्चर देख रहे थे कल हम लोग उससे बहुत डिस्टरब हो गए थे मगर आज जब मैं अंदर जाके गई तो मेरे को लगा कि मैंने उस उन्हीं श्रीदेवी को वापिस देखा और आँखों में देखा और शायद म हमारे जहन में इतना बड़ा मुकाम बनाया है तो नहां एक तरह से आप देख सकती हैं चांदनी सितारों में विलियन हो गई जैसा कि हम लगातार कह रही है मगर चांदनी का असर श्रीदेवी का असर ना सिर्व उनके लाकों करोड़ों फैंस पर रहेगा बलकि उनके तमाम तमाम लोगों पर जो उनकी आसपास विभाब एक बार फिर मैं आप से जानना चाहूंगा आपने विद्या बालन को देखा वो खुद पर काबू नहीं पर पाई वो पहले बोनी जी से मिली तो बहुत रो रही थी पहले जब वो देख रही थी तो जब आ रही थी परिक्रमा ले रही थी तो तब उनके आंखों में से आंशू चला करें थे बट वो जब एंड हुआ तो वो एकदम से फूट-फूट के रोने लगी उनके पती सिधार त्रोय कपूर उन्होंने उनको संभाला और फिर वो जब आई और फिर उसके बाद बोनी कपूर से मिली उनसे जोर से हग किया और एकदम से रोपड़ी फिर सोनम कपूर आई उन्होंने उनको थोड़ा सा साइड में ले गई और उनको थोड़ा सा बिठा के थोड़ा सा शांत करवाया अंदर माहौल वैसा ही था हरा कि माहौल ऐसा था कि सब रोग रोग पड़ते मगर क्योंकि वहां पे उनकी बेटियां थी तो सब लोग अपने आपको कहीं ना कहीं रोक रहे थे ताकि उस चीज का असर उन पे इतना ना पड़े विभा रेखा को एक तरह से मेंटॉर मानती थी मुझे याद है असी के दर्शक में रेखा से वह अड़वाईज भी लिया करती थी अभिनाय को लेकर और मुझे याद है आखरी रास्ता में तो उनको डब किया था रेखा में एक लिंक था और रेखा ने उनकी दोनों बच्च आखरी थी वो जो उन लोगों को दोनों को मैं आपको बताई ने सकती फिल्मों के बारे में तो हम लोग रोज बात करते हैं मगर आज जो अंदर एक इमोशन था परदे के पीछे का इमोशन था वो लग रहा था कि वो ना उनके बेटियां किसी पर आगर विश्वास करें त को रखा हुआ था और बिठा के रख रही थी और उनके देख रही थी कि उनको ज्यादा को लोग घेरे ना उनको परेशान ना करें तो हर लोग आप मिस्स कर रहे हैं बिलकुल वो बैंट जा रहा है अगर आप तस्वीरों में देख पा रहे हैं जिसके जरिये उन्हें श्र लोड़ी को जिस तरह से बिदाईज दी जाती है वैसे ही अभी उनको भी दी जाएगी इसलिए सारा बैंड अभी अंदर गया है तो उसी तरह से होगा और उसके बाद यहां से मतलब यह सब चीजे यह प्रक्रिया खतम होने के बाद फिर यात्रा पवन हंस की और चली जाए जो की इस देश की पहली फीमेल सुपर स्टार जाहर सी वाते जानवी के लिए तो बहुत ही मुश्किल यह लंहा होगा बहुत मुश्किल था आखरी वक्त में उनके साथ थी भी नहीं जब यह हुआ है इंफक्ट वह ज़्यादा दर्द जादा रहता है कि जब आप उनके सा से हांडल कर लिया था कि दो नों को दोनों को होल कर लिया था उन्होंने उनको अपनी बैटी। हैं कि अपने आपको बहुत ही गरिया था जिस तरह का आप शृदेवी का परसौना बहर देखते हैं यह शॉवी चल रहा हो मगा बाहर से एक पसोना था कि स्ट्रॉंग विल्ड और ये सब वैसे ही उनकी बेटियों ने का भी शक्सित मुझे अंदर नजर आई और सबसे मिल रही थी सब उनसे मिलना चाह रहे थे और पूरा परिवार मुझे आसपास सोनम थी वहाँ पे श्रद्धा कपूर थी वे दोनों उनके पीछे-पीछे अरज़ुन कपूर एक बड़े भाई की तरह, मैं अरज़ुन कपूर के बारे में खास तोर पर आपसे जाना चाहता हूं, मैं आपसे ये भी जाना चाहूंगा कि उनके पार्थिव शरीर को किस तरह से रखा गया है, मगर अरजुन कपूर, हम मुना कपूर का निथन हो गया था और अब ये अजीब और गरीब कुरूर मजाख है वही कहानी मगर एक चीज बहुत ये थी कि वह अपनी बेहनों को लेकर खड़े थे अपने अपने पिता के बिल्कुल पीछे खड़े थे जो बिल्कुल तूटे हुए से लग रहे थे वह अ नहीं वो भी मैसूस करेंगे कर रहे होंगे कि मैं उनकी माता जी मुना उनकी पहली फिल्म नहीं देख पाई और विडमना है इस परिवार के साथ कि किस तरह से मुना कपूर उनकी फिल्म के रिलीज होने से पहले उनका निथन हो गया और आब जानवी की फिल्म से पहले मैं बहुत सारे प्रक्रवियां से गुजरी है तो जो एक बॉक्स में रखा गया था जाहर है कि उसमें आइस और वो सब यह होगा तो उसमें उनको रखा गया था और सजाया गया था पूरा मेक अप और डूपर्ट जिस तरह से एक सुहागन विदा लेती है इस दुनिया से वैसा ही था बट उनकी आँखें ऐसा लग रहा था कि अभी खोल के बोल देंगे कुछ आखें बहुत मतलब वो बहुत खुबसूरत लग रही थी जिस चांदनी को हमने हमेशा महसूस किया उसी तरह से हम उन्हें उनके आंतिम सफर में या कहा जाए आंतिम दीदार आंतिम दर्श अब सार और विभाक अलभट को आप सुन रहे थे विभाक अलभट अंदर जाकर अपनी श्रधांचली देकर आए यह है एबीबी न्यूज आपको रखे आगे